ये तो आप मानेंगे कि एक वेश्या जो है वो हमारे समाज का एक अभिन्न अंग है, इसलिए तो आज हम उनके बारे में बात कर रहे हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम एक वेश्या या कॉल गर्ल के टाइम टेबल के बारे में चर्चा करेंगे। ये जानने का प्रयास करेंगे कि जो ऑपरेटिंग आवर्स होते हैं एक वेश्या के, एक कॉल गर्ल के, वो कौन से होते हैं आखिर? सुबह होता है ये काम, या ये गंदा काम जो है दोपहर में होता है, या ये ऐसा काम है जिसे करने में बस मज़ा रात को ही आता है? ये हमको जानना है। और अगर आपको भी जानना है तो आपको एक ही चीज़ करना है फ्रेंड्स, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। वेश्याओं के बारे में जब हम सोचते हैं या रिसर्च करते हैं, सोनगाची कोलकाता जानते हैं, ग्यारह हजार वेश्याएं रहती हैं वहां पर, ग्यारह हजार। उसके बाद नाम आता है मुंबई, कमाटीपुरा, पुणे, बुधवार पेठ। इन मेट्रो और बड़े शहरों में red light area certified areas हैं जहां पर वेश्याएं फंक्शन करती हैं। इसके अलावा कुछ दूसरे शहर जैसे इलाहाबाद, बनारस, उज्जैन, यहाँ पर भी वेश्यावृत्ति होती है। और ये तो आप मानेंगे कि ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में ये पूरे देश में हर एक शहर में हो रहा है, आपके शहर में भी ज़रूर ज़रूर होता ही होगा। जब आप किसी वेश्या के बारे में सोचते हैं या फिर उसकी वर्किंग स्टाइल या वर्किंग आवर्स के बारे में सोचते हैं तो आपके जहन में एक अंधेरी गली आती है जहां पर एक कोठा होता है जिसके दरवाज़ों और खिड़कियों पर रंगीन कांच लगे होते हैं, पीले, नीले, लाल रंग के। उस गली में नॉनवेज की कुछ दुकानें होती हैं छोटी-छोटी, और ख़तरनाक से दिखने वाले पिम्स यानी भड़वे वहाँ घूमते रहते हैं जिन्हें देखकर ही डर लगता है। कुछ गजरे और बेनी की दुकानें भी होती हैं वहाँ पर। घुंघरुओं की आवाज़ और तबले की आवाज़ से मिलकर जो संगीत आपके कानों में जब पड़ता है तो आप समझ जाते हैं कि आप रेड लाइट एरिया में आ चुके हैं, है ना? मतलब यहाँ पे वेश्याएं फंक्शन कर रही हैं और आपके दिमाग में यही आता है कि यार ये काम तो रात को ही होता है। मेरे एक मित्र हैं सरदार, उनके पिता जो है मुजरा देखने जाया करते थे।
शाम को निकल जाया करते थे और कभी-कभी रात को 12-1 बजे आते थे और कभी तो सुबह ही आते थे। जब मैं कॉलेज में था तभी से मेरे माइंड में यही था कि यार वेश्या जो होती है या कॉल गर्ल है या रंडी है, इसका वर्किंग टाइम तो रात को ही होता है। मूवीज़ में भी हमने देखा है, मुकद्दर का सिकंदर में जोराबाई, अमिताभ बच्चन कब जाते थे जोराबाई के पास? रात को। भाभी जी सीरियल जो आता है, भाभी जी घर पर है, गुलफाम कली जो कि एक वेश्या दिखाई गई है, वो अपना प्रोग्राम कब रखती है? जो वो लड़के आते हैं, टिल्लू है, मलखान है, इन लोगों के लिए टीका है, इन लोगों के लिए कब रखती है प्रोग्राम? रात को। लेकिन वेश्यावृत्ति का जो स्वरूप है आज पूरी तरीके से चेंज हो गया है। इसलिए टाइम टेबल भी जो है इनका पहले होता था, पहले का जो फिक्स टाइम टेबल था वो शेड्यूल पूरा निस्ता नाबूद हो गया है। आज की कॉल गर्ल जो है वो अलग तरीके से फंक्शन कर रही है। उसके एकदम टाई पहने हुए एजेंट्स होते हैं, वो वेब के थ्रू चलती है, वो इंटरनेट का यूज़ करती है और धीरे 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 करके वो आपके शहर में, आपकी गली में, आपके गांव में, आपके घर तक भी पहुंच रही है। यह है चेंज जो आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट के जज ने भी कहा है कि वेश्यावृत्ति को एक प्रोफेशन मानना चाहिए। जब उन्होंने ऐसा कहा तो उन्होंने बवाल काट दिया था पूरे शहर, पूरे कंट्री में कि यार वेश्यावृत्ति भी एक प्रोफेशन होगा क्या, इनको भी लाइसेंसेस मिलेंगे क्या, सेक्स करने के जो पैसे ले रहे हैं इसको भी नेशनल इनकम में गिना जाएगा क्या, ये भी टैक्स, टैक्स भरेगी क्या। शेड्यूल की बात करें तो मैं आपको बताऊं और आपको जान के बहुत ही आश्चर्य होगा। मैं उदाहरण के, उदाहरण के साथ तथ्य आपको बताऊंगा जिससे आपको कन्विंस कर दूंगा मैं इस बारे में। आप सुनिएगा ध्यान से। जब मैं दमन गया था तो मैंने वहां देखा कि वहां पे लड़कियां प्रोस्टिट्यूट के रूप में काम कर रही है और उनका वर्किंग आवर जो है आफ्टरनून टाइम होता है, दोपहर। वो ज़्यादातर मुंबई से आती हैं, दमन। दमन जो कि एक यूनियन टेरिटरी भी है और गुजरात और मुंबई के बीच में आता है, वहाँ प्रोस्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा है, गली गली में प्रोस्टिट्यूशन है, वहाँ पर प्रोस्टिट्यूट्स भी मिलेगी आपको। तो वहाँ पर आप जाते हैं तो वो लोग कोई जैसे जॉब करते हैं ऐसे सुबह घर से निकलती हैं वो छः सात आठ बजे और शाम को पाँच बजे उनका काम समाप्त हो जाता है। दोपहर में सेक्स करती हैं, आठ दस लोगों के साथ में कमा लेती हैं, एक एक क्लाइंट से तीन तीन चार चार हज़ार रुपये कमा लेती हैं। जो एजेंट है होटल का उसको देने के बाद भी एक दिन में पंद्रह बीस हज़ार रुपये उनको मिल जाते हैं और शाम तक अपने घर पे आ जाती है। ये इस प्रकार की महिलाएं लड़कियां हैं कि वो जब दाएं हाथ से काम करती है तो बाएं हाथ को पता नहीं लगता है कि वो क्या कर रही है और इस प्रकार से वो सक्सेसफुली अपने काम को करते जाती हैं।
तो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो रात वाला फंडा था, रात का खेल सारा हुआ करता था, रंडियों का जो वर्किंग आवर था वो रात को होता था, ये गंदा काम रात में होता था, अब रात में नहीं होता है दोस्तों, अब दोपहर में होता है, सुबह होता है, रात में तो बिल्कुल भी नहीं होता है। रात में तो पुलिस अलर्ट हो जाती है, रेड पड़ती है। दिन में कोई रेड पड़ती है क्या? पुलिस अलर्ट रहती है क्या? बिल्कुल नहीं, पुलिस को दूसरे काम भी होते हैं ना। इसलिए आजकल इनका वर्किंग जो है वो दिन में ही होता है। मेरे फ्रेंड के साथ तो बड़ी एम्बेरसिंग पोजीशन हो गई। उसने कॉल गर्ल बुक की थी एक होटल में अपने शहर में ही। जब वो कॉल गर्ल आई तो उसे पता लगा कि उसके घर के पास में रहने वाली लड़, खूबसूरत लड़की थी वो। उस लड़की ने कहा, कुछ न कहो, चुप रहो, अपना काम करो और आनंद लो। उस लड़के ने उस लड़की से बात करने का बहुत बहुत प्रयास किया था। गरबे के दौरान भी काफ़ी कोशिशें की थी, पर लड़की ने उसको ना कह दिया था बात करने से। और पता लगा कि वो तो यार कॉल गर्ल थी। उसने बताया नहीं, मुझे बताया पर दूसरों को नहीं बताया, लेकिन उस लड़की के साथ उसने आनंद लिया। तो ये जो है टाइम टेबल इनका चेंज हो गया है। अब समय जो है दोपहर में। अब अगर आपको भी कोई कॉल गर्ल चाहिए या प्रोस्टिट्यूट बुक करनी है तो रात को बिल्कुल नहीं करना है। आप दमन जाते हैं, दीव जाते हैं, हरिद्वार जाते हैं, मुंबई जाते हैं, मुंबई चले जाइए अक्सा बीच पर। अक्सा बीच पर आप अपनी बाइक लेके दोपहर में खड़े हो जाइए बारह बजे, या अपनी कार वहाँ पे पार्क कर दीजिए, कांच खोल दीजिए, ऑटो में चले जाइए, बांद्रा से पास ही पड़ता है, वहाँ खड़े रहेंगे आप थोड़ी देर, दस मिनट के अंदर आपको प्रोस्टिट्यूट या कॉल गर्ल कांटेक्ट करेगी। पास में ही होटल है, आधार कार्ड जमा करना है और अंदर टिंग टोंग कार्यक्रम, कल्याणम, बढ़िया सर्विसेज मिलेंगी, जो आप बोलेंगे वो मिलेगी। फ्रेंच किस से लेकर एनल सेक्स तक सब मिलेगा वहां पर। मेनू बहुत बड़ा रहता है उनका, सेटिस्फैक्शन पूरा मिलता है आपको। तो ये बात हम आज निष्कर्ष में पहुंच रहे हैं कि समय के साथ साथ वेश्यावृत्ति का जो स्वरूप है वो चेंज हुआ है और टाइम जरूर चेंज हो गया, टाइम टेबल उनका चेंज हो गया है। रात को जो काम होता था अब वो दिन में होता है। और देखिए, रात में अगर आपको जाना है तो आपको बारह हज़ार देने पड़ेंगे, पंद्रह हज़ार देने पड़ेंगे पूरी रात के लिए अच्छे होटल में। और दिन में, रात में चार पाँच घंटे मिलेंगे, लेकिन दिन में अगर आप तीन हज़ार देंगे तो एक ही दिन में इतने पैसे में तो तीन कॉल गर्ल्स मिल जाएंगे, तीन ल-, औरतों के साथ आप आनंद ले पाएंगे। तो ये भी सोचिए आप कि दिन में टाइम टेबल क्यों उन्होंने फिक्स किया है, और दिन में आपको भी सहूलियत रहेगी। जो लोग अपनी पारों से परेशान हो गए हैं, जिनको लड़कियों ने घास नहीं डाली है, जो दिखने में इतने हैंडसम नहीं है, जो लड़कियों के पीछे घूमे पर लड़कियों ने उनको बिल्कुल नकार दिया है, तो फिर वो अपनी चंद्रमुखी की तलाश करते हैं और उन गलियों में जाते हैं या ढूंढते हैं और चिल्लाते हैं उन गलियों में कि चंद्रमुखी, चंद्रमुखी, चंद्रमुखी।
तो फिर उनसे मेरा यही संदेश है कि उनको दिन में तलाश करनी चाहिए अपनी चंद्रमुखी को, रात में बिल्कुल भी नहीं। जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।